Guys, once again welcome to your own channel Lakshmi Ayurved. Lakshmi Ayurved में एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। And today's topic is Jhandu Nityam. आज मैं इस वीडियो में आपको झंडू नित्यम के बारे में सभी इन्फॉर्मेशंस देने वाली हूँ। इसके बेनिफिट्स क्या क्या है, इसे कैसे यूज़ करना है, कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है और इसे कब तक यूज़ करना है, सारे इन्फॉर्मेशंस मैं आपको दूंगी। अब तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, बगल में ही बेल आइकन है उसे दबा ले ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशंस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आगे भी मैं बहुत सारे रिव्यू करने वाली हूं, इसलिए आप जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। Let's start our video that is called Jhandu Nityam. Jhandu Nityam जो है, सबसे पहले मैं इसकी पैकिंग को आपको दिखा देती हूँ। ये जो है झंडू नित्यम की पैकिंग आप देख सकते हैं, ये वाइट और ग्रीन कलर की पैकिंग में ये डिब्बी है। ये टू फॉर्म्स में है। एक तो ये देखिए, ये एक पैकिंग है, ये भी ग्रीन और गोल्डन कलर की पैकिंग है, ये टैबलेट फॉर्म में है और ये जो है ये पाउडर फॉर्म में है। आपको जिस फॉर्म में चाहिए आप यूज़ कर सकते हैं। सेम चीज़ है, फंक्शन सेम है, सिर्फ फॉर्म अलग है। जिसको जैसी सुविधा है, कोई अगर टैबलेट पसंद करते हैं वो टैबलेट ले सकते हैं और कोई अगर चूर्ण पसंद करते हैं तो चूर्ण ले सकते हैं। तो ये है इसकी पैकिंग, बहुत अच्छी पैकिंग। ये झंडू की एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। ये नित्यम जो है वो एक्चुअली है क्या, वो पेट को साफ कर आयुर्वेदिक लेक्सेटिव है। आयुर्वेदिक लेक्सेटिव, बहुत लोग लेक्सेटिव नहीं समझते। लेक्सेटिव यानी कि ये आपको जो है कंस्टिपिकेशन को आपकी सही करता है, यानी कि कंस्टिपिकेशन कब्ज़, जैसे हिंदी में हम कब्ज़ भी कहते हैं, उसे ये सही करता है। अगर किसी को कब्ज़ की बहुत ज़्यादा शिकायत है, बहुत प्रॉब्लम है, कंस्टिपिकेशन अक्सर रहती है, तो इसके सेवन से जो है आपकी कंस्टिपिकेशन की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, चाहे वो कितनी भी पुरानी प्रॉब्लम हो। और भी इसके कई फ़ायदे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ प्लस पॉइंट ये है कि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल तत्वों से बनाई गई है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल चीज़ों से इसे बनाया गया है और ये एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसमें कोई भी केमिकल्स या हार्मफुल चीज़ें नहीं हैं जो आप लेते हैं तो आपके शरीर को जो है नुकसान पहुंचाती है, ऐसा इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो आइए देख लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या है। इसके बेनिफिट जो है वो है कि ओवरनाइट रिलीफ, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है आप देख सकते हैं, ओवरनाइट रिलीफ की जो है ये कंपनी दावा करती है, यानी कि एक दिन में आपको जो है पूरा पूरी रिलीफ होने वाला है। आपकी जो भी कंस्टिपिकेशन की प्रॉब्लम है या पेट की गड़बड़ी के कारण रात भर आपको नींद नहीं आती है, तो आपको पहले ही रात अगर आप लेते हैं तो आपको फील हो जाएगा, मीन्स एक दिन लेते हैं दूसरी रात से ही आपको फील हो जाएगा, ओवरनाइट में आपको रिलीफ होगी।
तो ये चीज़ इसकी सबसे पहली जो है वो बेनिफिट है। दूसरी जो है एब्डोमिनल क्रैम्प इसमें नहीं होती है। एब्डोमिनल क्रैम्प मतलब जैसे कि आपको पेट में बहुत सारी आप दवाइयाँ अगर लेते हैं कंस्टिपेशन की, तो बहुत केसेस में क्या होता है कि पेट में ममोड़ या मचोड़ या क्रैम्प्स होने लगते हैं, जो इस दवाई के साथ बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लेते हैं तो ये इजी मोड में आपको फंक्शन करता है आपका, और आपका पेट भी क्लियर होता है बिना किसी क्रैम्प के, बिना किसी ममोड़ मचोड़ के आपके पेट को साफ़ करता है। तीसरी जो इसकी बेनिफिट है वो है इजी टू यूज़, यानी कि इसे इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत कन्वीनियंट है, कोई परेशानी नहीं है। अगर आप टैबलेट लेते हैं तो आप सिर्फ इसे पानी के साथ ले लें, चूर्ण लेते हैं फिर भी इसे आप ले के फाँक के पानी पी ले, या तो थोड़ी सी घोल बना के खा ले, जैसे आपको लेनी है आप ले सकते हैं। ये बहुत इजी टू यूज़ है, इसे कहीं भी आप कैरी कर सकते हैं, जैसे कि टैबलेट फॉर्म में है। तो टैबलेट फॉर्म का सबसे ज़्यादा बेनिफिट क्या होता है कि अगर हम घर पे हैं तो फिर हम तो वो चूर्ण भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर हम ट्रैवलिंग पे हैं या कहीं बाहर जा रहे हैं तो उस समय जो है चूर्ण थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है हमें यूज़ करने में। तो आपकी दवा उस टाइम भी नहीं छूटेगी क्योंकि इसे टैबलेट फॉर्म में भी बनाया गया है। आप इजीली इसे कभी भी कहीं भी सफ़र में हो, ट्रैवलिंग में हो, कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसकी बहुत बड़ी बेनिफिट है। और ये जो है इन सब चीज़ों के सिवा ये पेट में दर्द अगर है, आंखें भी किसी किसी की बहुत लाल हो जाती है, रेडिश नज़र आती है, सिर दर्द अक्सर होता है, तो इन सब परेशानियों से भी जो है ये रिलीफ दिलाता है। क्योंकि कई बार अगर आपकी कंस्टिपेशन की प्रॉब्लम है और आपकी बाथरूम क्लियर नहीं होती है तो भी जो है आंखें लाल हो जाती है, आपका बीपी बढ़ जाता है, आंखें लाल हो जाती है, सिर में दर्द होता है क्योंकि गैस एसिडिटी जो है सिर तक चढ़ जाती है। तो ये सब चीज़ों से भी जो है इसके सेवन से आपको बहुत रिलीफ मिलने वाली है। आइए देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है, इसमें क्या क्या तत्व डाले गए हैं इसे बनाने के लिए। तो इसमें जो मेन तत्व है वो तीन है, बाकी इसमें और भी कई सारी आयुर्वेदिक औषधियाँ डाली गई हैं। सबसे पहला तत्व जो है वो है त्रिफला, हरा और बहेरा। ये तीन चीज़ें इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स है, बाकी सब इसके सब्सटीट्यूशनल है। तो त्रिफला जो है, जैसा कि हम जाते जानते हैं, हमारे पेट के लिए, हमारे इंटेस्टाइन के लिए, स्टोमक के लिए बहुत अच्छा होता है। ये अंदर के हमारे स्मॉल और लार्ज इंटेस्टाइन को जो है वो सही से खाने को पचाने में मदद करता है। तो ये इंटेस्टाइनल पार्ट को जो है वो रिकवर करता है त्रिफला। और हरा हरा जो है वो क्या करता है, वो हमारे अंदर के जो इवेपोरेशन प्रोसेस जो है उसे ठीक करती है। तो ये इवेपोरेशन प्रोसेस को जब ठीक करती है तो खाना सही से स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन तक पहुंच जाता है और जो है गैस एसिडिटी नहीं होने देता है और उसे पचाने में भी मदद करता है। और बहेरा का भी फंक्शन यही है कि वो हमारे खाना को पचाने में मदद करती है, हमारे इंटेस्टाइन को प्रोसेसिंग में आ, सही से प्रोसेसिंग करने में मदद करती है।
और इसमें जो है वो कैस्टर ऑयल भी डाला हुआ है, यानी कि एरंड का तेल। ये भी जो है बहुत फ़ायदेमंद है। ये हमारे अंदर के इंटेस्टाइनल मूवमेंट को जो है ठीक करती है। अगर हमारे लार्ज इंटेस्टाइन या स्मॉल इंटेस्टाइन की मूवमेंट ठीक से नहीं हो रही है तो भी ये कैस्टर ऑयल जो है इसमें डाला हुआ है, वो चीज़ जो है हमारे मूवमेंट में बहुत मदद करती है। और एक चीज़ इसमें डाली गई है वो है काला नमक। काला नमक जैसा कि हम जानते हैं पेट के रोगों के लिए एक औषधि है, बहुत बड़ी औषधि है। उससे क्या होता है कि गैस या फुलान जो है हमारे अंदर की पफनेस जो है वो कम होती है। तो अगर आपका पेट अक्सर फुला फुला रहता है और गैस रहता है तो भी इसके सेवन से आपको बहुत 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 बेनिफिट्स होने वाले हैं। इसमें सौंफ डाला हुआ है, सौंफ भी जो है वो पेट को साफ़ करता है। और इसमें मुलट्ठी डाली गई है। मुलट्ठी भी जो है हमारे पूरे पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छी होती है, हमारे इंटेस्टाइन के लिए बहुत अच्छी होती है। मुलट्ठी से क्या होता है कि हमारे शरीर का भारीपन या पेट का भारीपन जो है वो दूर होता है। ये जो है पूरे राहत दिलाती है। इसमें जो हरतिकी डाली गई है, हरतिकी क्या करती है कि आँखों को साफ करती है। और इसमें स्वर्ण पत्री डाला हुआ है। स्वर्ण पत्री से क्या होता है कि हमारे कब्ज़ से हमें ज़बरदस्त राहत मिलती है स्वर्ण पत्री के सेवन से जो इसमें डाला गया है। यष्टि मधु है जो आंतों के लिए आरामदायक का काम करती है, यानी कि ये आंतों को रिलीफ देती है, आराम देती है। संचलन डाला हुआ है जो इसमें पेट फूलने से राहत दिलाती है। और भी कई सारी चीज़ें हैं, मैंने इतने सारे चीज़ें के बारे में आपको बताया जो इसमें सिर्फ, और आपने देखा कहीं भी कोई इसमें जो है इंग्लिश वाली मेडि मेडिसिन्स का इस्तेमाल नहीं हुआ है। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है जो आपके पेट को राहत दिलाती है बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के, ज़ीरो साइड इफ़ेक्ट के। तो ये बहुत अच्छी औषधि है झंडू की। आइए बात कर लेते हैं इसके अब प्राइस के बारे में, इसकी प्राइस क्या है। तो आप देख सकते हैं ये जो डिब्बी है, इतनी बड़ी डिब्बी ये, इसकी जो प्राइस है वो है नाइन्टी रुपीज़ की। ये देखिए इसकी प्रिंटिंग जो है, इसकी प्राइस नाइन्टी रुपीज़ यानी कि नब्बे रुपये की इसकी प्रिंट है ये वाली की। ये देखिए ये इसके अंदर से ये चीज़ है जैसे, तो ये नाइन्टी रुपीज़ की है। और जो ये टैबलेट फॉर्म में है, इसकी अगर मैं बात कर लूँ तो इसकी जो प्राइस है वो है थर्टी टू रुपीज़ यानी कि बत्तीस रुपये। ये टैबलेट फॉर्म वाली की प्राइस है थर्टी टू रुपीज़ यानी कि बत्तीस रुपये। ये सिर्फ इतने कम दामों में आपको पूरे पेट की जो है, पूरे पेट की समस्याओं का जो है समाधान मिल रहा है बहुत कम रेट में, बहुत अच्छी चीज़ है। और आप देख सकते हैं ये बड़ी जो डिब्बी है इसकी जो प्राइस है ये है एट्टी फाइव रुपीज़। ये देखिए ये बड़े डिब्बे की प्राइस जो है वो है एट्टी फाइव रुपीज़ यानी कि पचासी रुपये। पचासी रुपये में आपको बहुत अच्छी चीज़ मिल रही है।
आप इसे हमारे Lakshmi Ayurved से भी आके ले सकते हैं, ये हमारे Lakshmi Ayurved में भी उपलब्ध है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं और आप किसी अच्छे चिकित्सक से भी, अगर आपको कंस्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो आप किसी अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टर से कंसल्ट करके भी इसे रिकमेंड करवा सकते हैं। यानी कि आपको इसे खाना है इसके लिए आप बोल सकते हैं, वो भी आपको इसकी सजेशन देंगे, क्योंकि ये एक झंडू द्वारा बहुत अच्छी मेडिसिन है जो बहुत इफ़ेक्टिव है। और प्रेग्नेंट प्रेग्नेंट लेडीज़ जो है इसे खाने से बचे। एक चीज़ मैं बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान आप कोशिश ना करें इस मेडिसिन को लेने की। इसको क्या बहुत कोई भी मेडिसिन को ज़्यादा हमें प्रेगनेंसी के दौरान नहीं लेना चाहिए, तो प्रेग्नेंट औरत इसे अवॉइड करें अवॉइड करें मैं तो यही कहूँगी, यही सजेशन दूँगी, इसे जो है उस टाइम ना लें और बाद में अगर आपको चाहिए होगी तो आप ले सकते हैं। तो ये थे इसके बेनिफिट्स और इसके जो है इनको नहीं लेना है उसके बारे में मैंने बताया। अब जो है मैं बता देती हूँ कि इसे कैसे लेना है। इसे जो है सुबह और शाम आपको एक एक चम्मच, एक या दो, अगर आप पाउडर ले रहे हैं तो एक से दो चम्मच आपको सुबह एक बार खाली पेट लेना है और एक बार शाम को लेना है। और अगर आप इसे टैबलेट फॉर्म में ले ले रहे हैं तो एक से दो गोलियां जो है वो आपको सुबह शाम लेनी है पानी के साथ। और वरना आपको जैसे चिकित्सक, अगर आप किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह लेते हैं तो जैसे आपके चिकित्सक ने, डॉक्टर ने कहा है, आप वैसे भी ले सकते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति पे जो है इसके अलग-अलग नतीजे मिलते हैं। और अगर आपको कोई हेल्थ इशू है तो अलग क्वांटिटी भी आपको रिकमेंड किया जा सकता है, लेकिन नॉर्मल पर्सन के लिए मैंने जैसा बताया उतना ही अगर आप लेंगे तो बहुत इफ़ेक्टिव होगा। तो होप मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर कर लें। Till then take care, bye.